Everyone welcome and welcome back to my YouTube channel online education. आज है 27 अगस्त और मैं उपस्थित हूँ 27 अगस्त की महत्वपूर्ण अपडेट को लेकर। वीडियो में बात करेंगे हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी ने पीजी जो स्थगित एग्ज़ाम है हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी की, उसकी जो नई डेट शीट है वो आ गई है और एग्ज़ाम कल से होंगे। इसके अलावा बात की जाएगी Himachal Pradesh university, Sardar Patel university BEd counselling पर जो रोस्टर है और फैसला ये कब लिया जाएगा। इस इसके अलावा अपडेट रहेगा सरदार पटेल यूनिवर्सिटी की काउंसलिंग की जो है मेरिट लिस्ट कल आएगी और अपडेट रहेगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन चार को HPPSC का। इसके अलावा अपडेट रहेगा बीए सेकेंड ईयर रिजल्ट पर, बीटेक ITI अपडेट और डीएलएड की काउंसलिंग फिर से स्थगित, स्थगित पीजी परीक्षाएं कल से। तो सबसे पहला और सबसे जो महत्वपूर्ण अपडेट है ये संबंधित है हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी से। तो हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी ने पिछले कल देर शाम जो है संशोधित शेड्यूल जारी किया है स्थगित पीजी परीक्षाओं के लिए, जो चार तारीख तक ये परीक्षाएं चलने वाली है। तो इन परीक्षाओं में हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी ने जिन परीक्षाओं को जो है पोस्टपोन किया था उनका जो है रीशेड्यूल आ गया है। तो रिवाइज्ड शेड्यूल जारी किया गया है MSc botany, zoology, chemistry, environmental science, physics, biotech, forensic sciences, myo micrology microbio, CVS. इसके अलावा रिवाइज शेड्यूल जारी हुआ है MA journalism, communications, yoga, geography, psychology, rural development under जो है C V C S C V C S. इसके अलावा रिवाइज शेड्यूल जारी हुआ है postponement of paper, bachelor in hotel management और साथ में एलएलबी फोर्थ सेमेस्टर और six semester regular first second और थर्ड फिफ्थ सेमेस्टर रीअपियर के पेपर्स की रीशेड्यूल किया गया है और साथ में रिवाइज्ड शेड्यूल डाला गया है LLB second semester reappear under C V C S और M Tech computer science second semester का रिवाइज शेड्यूल आया है पीजी परीक्षाओं का। और इसके अलावा M B B A, M T T M, C V C S revise schedule और रिवाइज शेड्यूल है fourth semester regular first second third reappear semester MBA, second fourth regular first third MTTM और इसके अलावा और भी अपडेट्स आए हैं MA economics, Hindi, history, political science, इन सब का MA English, Hindi, history, MCom fourth semester first second third semester reappear, इन सब का नई डेट शीट जारी की है। तो आप हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर जाकर या मेरे टेलीग्राम चैनल पर आपको ये वेबसाइट डेट शीट मिल जाएगी, जो जिसका लिंक आपको वीडियो के लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब बात करते हैं सरदार पटेल यूनिवर्सिटी में जो पीजी कोर्सेज हैं उनके लिए जो प्रवेश प्रक्रिया चल रही है, तो 28 तारीख को होने वाली जो काउंसलिंग है उसकी जो मेरिट है वो कब तक आने वाली है। इस बार सरदार पटेल यूनिवर्सिटी ने एमए लोक प्रशासन कोर्स भी इसी शैक्षणिक सत्र से जारी किया है। तो इन ग्यारह ग्यारह जो पीजी कोर्स के लिए जो जो मेरिट आनी है जो है वो आएगी जो उनतीस तारीख को काउंसलिंग होने वाली है। अट्ठाईस तारीख को होने वाली काउंसलिंग एमबीए, एमएससी और इंडस, एमएससी इंडस्ट्रियल केमिस्ट्री की अभी जो है आनी बाकी है मेरिट लिस्ट। बाकी जो है एनवायरनमेंट साइंस की आ गई है और एमबीए की भी आ गई है। इसके अलावा एमसीए की मेरिट लिस्ट भी आ गई है। उनतीस तारीख को होने वाले जो एग्ज़ाम जो काउंसलिंग है एमएससी बॉटनी, जूलॉजी, केमिस्ट्री, तो कल अट्ठाईस तारीख को इसकी मेरिट आने की पूरी की पूरी संभावना है। आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पर ये मेरिट मिल जाएगी। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको वीडियो के लिंक डिस्क्रिप्शन से मिल जाएगा। और इसके अलावा इकतीस आठ को एमएससी फिजिक्स, हिस्ट्री और पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन की होगी, तो इसकी भी कल जो है मेरिट आने की संभावना है। अट्ठाईस तारीख को पूरी की पूरी संभावना है। एमए पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन और जियो इन्फॉर्मेटिक्स की जो है जो डेट है वो भी जल्द जो है रिलीज़ की जाएगी सरदार पटेल यूनिवर्सिटी के द्वारा। अब बात करते हैं हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी में जो एचपीयू बीएड और सरदार पटेल यूनिवर्सिटी को जो काउंसलिंग है उस पर जो है रोस्टर को जो है कब जो है सहमति मिलेगी, तो जो है उनतीस तारीख को हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी में ईसी की बैठक होने वाली है, एग्जीक्यूटिव बैठक होने वाली है कार्यकारी परिषद की। तो इस बैठक में एचपीयू और एसपीयू की जो अटकी प्रवेश प्रक्रिया है बीएड की, उस पर रोस्टर को अनुमति मिलने की पूरी की पूरी संभावना है। और जैसे ही रोस्टर को अनुमति मिलेगी, एक सितंबर से हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी जो कैटेगरी वाइज मेरिट लिस्ट है बीएड के लिए वो रिलीज़ करेगी और एक सितंबर के बाद जो राउंड ऑफ काउंसलिंग है वो भी जारी होंगे। तो ये सबसे बड़ा अपडेट है। उनतीस तारीख को जो इसी की बैठक है उसमें सरदार पटेल यूनिवर्सिटी और एचपीयू के लिए जो रोस्टर गवर्नमेंट की तरफ से आया है उसको मंजूरी के बाद उसके बाद जो काउंसलिंग है उसको आगे बढ़ाया जाएगा। बात करते हैं आरक्षण रोस्टर तैयार और उनतीस को ईसी की बैठक में मंजूरी मिलेगी। उसके बाद जो श्रेणीवार मेरिट है वो सितंबर के पहले हफ्ते में एचपीयू जारी करेगा और उससे जो है बीएड की प्रवेश प्रक्रिया आगे बढ़ेगी। एक अलग अपडेट, डीएलएड की जो काउंसलिंग है वो फिर से स्थगित हो गई है। डीएलएड की काउंसलिंग अब जो है ग्यारह से अठारह सितंबर दो हज़ार तेईस तक होगी। सुबह दस से दस बजे से आयोजित की जाएगी। तो यदि आप डीएलएड के में प्रवेश पाना चाहते हैं तो अब इसको फिर से स्थगित किया गया है। इसकी नई जो काउंसलिंग डेट है वो ग्यारह से अठारह सितंबर तक इसको जो है कैटेगरी वाइज धर्मशाला में ही ये काउंसलिंग होनी है। शिक्षा बोर्ड ने जो है बारिश और रास्ते बंद चलते के कारण ये ऐलान किया है। ये इसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन है जिसमें इसको ग्यारह से अठारह तारीख कर दिया है। बात करते हैं Himachal Pradesh university BA second year result पर। तो Himachal Pradesh university BA second year result जो है जल्द ही इसी वीक जो है आपको देखने को मिलेगा। तो मंडे के आसपास जो है मंडे तक आपको अट्ठाईस तारीख से तीस तारीख के बीच आपके बीच रिजल्ट रहेगा। तो आप अपना रिजल्ट चेक करते रहें और रिजल्ट अपडेट हो रहा है। तो ये सबसे बड़ा अपडेट है बीए सेकेंड ईयर रिजल्ट पर। इसके अलावा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन चार को, तो हिमाचल प्रदेश जो पब्लिक सर्विस कमीशन है, लोक सेवा आयोग ने जो वेटनरी फार्मिस्ट फार्मासिस्ट है पोस्ट कोड नाइन में जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है उसको अगला शेड्यूल जारी कर दिया है। तो आयोग ने 21 अगस्त को 200 अभ्यर्थियों को शेड्यूल दिया था। अब 4 सितंबर से शुरू होने वाली जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है उसमें कुल तीन सौ उनतालीस अभ्यर्थियों को बुलाया गया है। तो वेटनरी फार्मासिस्ट में कुल एक सौ अट्ठासी पद भरे जा रहे हैं। लोक सेवा आयोग ने इस प्रक्रिया को कोड जो है 967 डिस्पेंसर और पोस्ट कोड 973 इलेक्ट्रिशियन का जो रिजल्ट भी वो फाइनल किया जाएगा। तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन इन विद्यार्थियों का होना है। इसके अलावा बात करते हैं एचपीयू, तो एचपीयू में बीटेक प्रथम और लेटरल एंट्री के जो ओपन राउंड की जो मेरिट है वो जारी कर दी गई है। यदि आप HPU UIT BTech degree course में खाली सीटों के लिए अगर आप प्रवेश चाहते थे तो वहाँ पर पहली ओपन जो प्रवेश मेरिट लिस्ट है वो जारी कर दी है लेटरल एंट्री के तहत। इसके तहत जो है 28 अगस्त तक ऑनलाइन मोड में फीस जो है विद्यार्थियों को जमा करवाने का समय दिया है और 29 अगस्त को दूसरी मेरिट लिस्ट जो है इसकी लगने वाली है। जो आज का नया अपडेट है, ITI चयनित अभ्यर्थी अब इकतीस तक ले सकेंगे प्रवेश। तो निजी और सरकारी संस्थानों में जो खाली पड़ी सीटें हैं उनको भरने के लिए 4 सितंबर को आयोजित की जाएगी काउंसलिंग। तो औद्योगिक प्रशिक्षण जो संस्थान है उसमें जो विभिन्न सीटें खाली पड़ी है अब उनके लिए 4 सितंबर को काउंसलिंग आयोजित की जाएगी। और पहले ये काउंसलिंग जो है स्थगित कर दी गई थी क्योंकि बारिश से सड़कें बंद थी और इसलिए जो है तकनीकी विभाग ने यह शिक्षा यह जो काउंसलिंग की डेट बढ़ा दी है। इकतीस अगस्त तक संबंधित संस्थानों में पिछले राउंड में चयनित अभ्यर्थी प्रवेश ले सकते हैं और दूसरे चरण की काउंसलिंग के बाद जो रिक्त पड़ी सीटें हैं उन्हें पहली सितंबर को प्रदर्शित किया जाएगा। और इसके लिए ऑन the round जो स्पॉट काउंसलिंग है वो चार से आठ सितंबर तक होगा। तो चार से आठ सितंबर तक जो सेकेंड राउंड ऑफ काउंसलिंग होगी वो ऑन the spot जो है ITI में रहने वाली है और पिछले विद्यार्थी जो है इकतीस तक प्रवेश ले सकते हैं। इसके अलावा बात करते हैं बीकॉम सेकंड ईयर रिजल्ट की, तो ये जो है तिहत्तर दशमलव चार छः फीसदी रहा था। बीकॉम का रिजल्ट आ गया था, तो द्वितीय वर्ष का जो परिणाम वो पिछले से पिछले कल देर शाम घोषित किया गया था और बीकॉम का रिजल्ट भी जल्द आने की संभावना है। तो यदि ये थे आज के महत्वपूर्ण अपडेट। धन्यवाद।